लॉकडाउन की वजह से दुनिया भर के देशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए सरकार लगातार प्रयास कर रही है। विदेशों में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए वंदे भारत मिशन का दूसरा चरण 16 मई से शुरू होने जा रहा है, जो कि सात दिनों तक चलेगा। इस चरण में अमेरिका, सऊदी अरब, कतर, रूस, बांग्लादेश सहित 31 देशों से करीब एक सौ उनचास फ्लाइट्स भारत आएँगी। इसके साथ ही कई यात्रियों को बड़े शहर से छोटे शहरों तक जाने में परेशानी का सामना करना पड़ा था, जिसको ध्यान में रखते हुए अब वंदे भारत मिशन के तहत घरेलू उड़ानों को भी शुरू करने का प्रस्ताव रखा गया है।